हेलो गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि Saudi Arab आने के लिए या किसी भी गल्फ़ कंट्री में जाने के लिए, जैसे कि Saudi, Dubai, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait, यानी कि जो भी जितना भी गल्फ़ कंट्री है, विदेश में आने के लिए आपका age कितना होना चाहिए, कम से कम age कितना होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा age कितना होना चाहिए। दोस्तों जब मैं भी इंडिया में था, इंडिया में रहता था, तो मैं भी Saudi Arab से रिलेटेड जानकारी के लिए बहुत ही परेशान रहता था कि कौन अच्छा जानकारी देता है। कोई भी चीज़ मुझे जानना रहता था तो सर्च करके जो है कि हम ढूंढते थे, तो कुछ ऐसा भी होता था जो नहीं मिलता था और कुछ मिल भी जाता था। बहुत सारे लोग Saudi Arab में रह कर के बहुत सारे वीडियो बनाते हैं, कुछ लोग ब्लॉग बनाते हैं, कुछ लोग जानकारियाँ देते हैं, कुछ लोग वीज़ा से रिलेटेड जानकारी देते हैं। इस प्रकार से जो है कि बहुत सारे लोग वीडियो बनाते हैं। उसी प्रकार से हम भी जो है कि Saudi Arab से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पे लेकर के आते रहते हैं। जो भी छोटी मोटी जानकारी होती है, छोटा हो या बड़ा हो, सब जो है कि इस पे हम जो है कि बताते हैं। तो दोस्तों एक दोस्त ने कमेंट किया था, देखिए यहाँ पर, कि भाई Saudi Arab आने के लिए मैक्सिमम कितना उम्र होना चाहिए। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि Saudi Arab आने के लिए कम से कम 21 प्लस उम्र होना चाहिए आपका। वो भी आप काम काज के लिए आ रहे हैं तो, जैसे कि मान लीजिए आपका वीज़ा अगर 21 प्लस नहीं रहेगा तो आपका वीज़ा नहीं लगेगा। अगर 21 से ऊपर आपका उम्र है तब जो है कि आपका वीज़ा आसानी से लग जाएगा। उसके बाद से मैं आप लोगों को बता दूं कि ज़्यादा से ज़्यादा उम्र कितना होना चाहिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा 60 साल के डाउन होना चाहिए। 60 साल से ज़्यादा उम्र नहीं होना चाहिए। अगर 60 साल से ज़्यादा उम्र हो रहा है तो भी आपका जो है कि वीज़ा लगने में मुश्किल होगा, वीज़ा नहीं लग सकता है। और दोस्तों हर बार मैं आप लोगों से ये कहता हूं कि आप लोग जब भी आइएगा Saudi Arab या किसी भी गल्फ़ कंट्री में तो काम को सीख करके आइएगा। अगर काम को सीख करके नहीं आएंगे तो आपको कौन सा काम मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं रहता है कि सफाई करने का काम मिलेगा, कि मजरा का काम मिलेगा, कि बकरी का काम मिलेगा, कि ऊँट का काम मिलेगा, कि घर में खाना बनाने का काम मिलेगा। इसलिए कोई गारंटी नहीं होता है हेल्परी में आने के लिए, आने पर। तो इसलिए आप लोग काम को सीख करके आएँ। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा और जाते जाते वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। ओके दोस्तों, अभी के लिए बाय, फिर मिलेंगे आपसे किसी अगले वीडियो में।